निर्मित संविधान। निर्मित संविधान जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि जिसका निर्माण किया गया है, भारत के संविधान का निर्माण किया गया है। भारत के संविधान के निर्माण के लिए एक संविधान निर्मात्री सभा का गठन किया गया। भारत के संविधान को बनाने के लिए दो साल ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान निर्मित हुआ, लागू 1950 में किया गया। उसी प्रकार अमेरिका का संविधान भी लिखा गया है। फिलाडेल्फिया सम्मेलन में अमेरिका के संविधान का निर्माण किया गया है। तो किसी सभा के द्वारा, किसी सम्मेलन के द्वारा संविधान का निर्माण किया जाता है, उसको हम निर्मित संविधान कहते हैं। दूसरा है संविधान के प्रथाओं और कानूनों के अनुपात के आधार पर। तो पहला, लिखित संविधान। लिखित संविधान उसे कहते हैं जिसकी पूर्णतः अथवा अधिकांश धाराएँ कानून के रूप में लेखबद्ध हो। वे किसी एक संवैधानिक कानून के रूप में भी हो सकते हैं अथवा अनेक कानूनों के रूप में भी हो सकते हैं। सरकार के संगठन, उनकी शक्तियों एवं कर्तव्यों, उनके अंगों के पारस्परिक संबंधों तथा नागरिकों के अधिकारों एवं कर्तव्यों का संविधान में स्पष्ट उल्लेख रहता है। लिखित संविधान एक निश्चित रूप से निर्मित संविधान होता है, जिसे एक संविधान सभा तत्व अथवा आयोग द्वारा स्वीकृत किया है। आधुनिक युग में लिखित संविधान की परंपरा शुरू करने का जो श्रेय है वो अमेरिका को है। बाद में फ्रांस, स्पेन, डेनमार्क आदि कई यूरोपियन देशों ने इसे अपनाया। भारत का भी संविधान लिखित संविधानों की श्रेणी में आता है। तो लिखित संविधान जो होते हैं वो लिखा जाता है, अधिकांश हिस्से उसके लिखे जाते हैं और वो कठोर भी होते हैं और किसी संविधान सभा या किसी आयोग के द्वारा ही बनाया जाता है। बनाया गया है मतलब वो लिखा भी जाएगा। प्रोफेसर स्ट्रॉन्ग के अनुसार लिखित संविधान वह है जो एक प्रलेख के रूप में हो और जिसे विशेष अनुशस्ति प्राप्त हो। अब हम देखते हैं लिखित संविधान के गुण क्या-क्या हैं। लिखित संविधान के गुण।
पहला गुण है सुनिश्चित एवं स्पष्ट। लिखित संविधान में शासन संबंधी सभी बातें लिखी होने से शासन प्रबंधन में आसानी और कुशलता रहती है तथा लिखित संविधान निश्चित एवं स्पष्ट होने से उसकी व्याख्या के संबंध में राजनीतिक दलों में अधिक मतभेद की गुंजाइश नहीं होती है, अतः इसका पालन सरलता से किया जा सकता है। इसके अलावा नागरिकों के अधिकारों की का लिखित उल्लेख होने के कारण नागरिकों के अधिकार अधिक सुनिश्चित रहते हैं। तो संविधान में सारी बातों को अगर स्पष्ट रूप से लिख दिया जाए तो किसी भी प्रकार के संघर्ष की और मतभेद की आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि भारत में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राज्य में संवैधानिक तंत्र के विफल होना, संवैधानिक तंत्र विफल होगा ये राज्यपाल की स्वविवेकी शक्ति के ऊपर छोड़ दी गई है। अगर राज्यपाल को ऐसा लगता है कि राज्य के अंदर संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है तो वहां पर राष्ट्रपति शासन लग जाता है, लेकिन संविधान में इसको स्पष्ट नहीं किया गया है। इसी तीन सौ छप्पन का भारत में बहुत ज़्यादा राजनीतिक दलों ने दुरुपयोग किया है। इसी कारण केंद्र सरकार ने इस अनुच्छेद का दुरुपयोग किया है। जैसे आज़ादी के बाद पंजाब और केरल के राज्यों में हम देख सकते हैं कि वहाँ किस प्रकार की स्थिति थी। फिर एक हम केस देखते हैं एस आर बोम्मई केस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बेहतरीन अपना निर्णय दिया है कि जब संवैधानिक तंत्र विफल हो तो उसके कुछ निश्चित कारण होने चाहिए। उसने कुछ पॉइंट्स बताए हैं कि इन्हीं आधार पर आप राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल होने की घोषणा आप कर सकते हैं। तो हम ये देखते हैं कि संविधान में सारे जो उपबंध हैं वो स्पष्ट होने चाहिए। दूसरा, स्थायित्व। लिखित संविधान के द्वारा राज्य के सार्वजनिक जीवन में स्थिरता बनी रहती है, क्योंकि लिखित संविधान प्रायः कठोर होते हैं, इसमें आसानी से संशोधन या परिवर्तन नहीं किया जा सकता, अतः सत्तारूढ़ दल संविधान के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता।
जैसे अगर आसानी से परिवर्तन कर दिया जाए तो राजनीतिक दल मनमाने तरीके से उसमें परिवर्तन कर सकता है। इसलिए लिखित संविधान को कठोर बनाया जाता है ताकि सार्वजनिक जीवन जो है वो स्थिर रहे। भारत में देखते हैं, मोरारजी देसाई की सरकार ने संपत्ति के अधिकार में संशोधन किया, पर उसको पूर्णतः समाप्त नहीं किया जा सका। यहाँ पर हम देखेंगे कि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया और उसे विधिक श्रेणी में रखा गया है। हमारी अगर संपत्ति का अधिकार अगर मौलिक अधिकार में होता तो सरकार हमसे हमारी संपत्ति को छीन नहीं सकती। जैसे कि रोड जब बनाया जाता और आपके मकान को या आपके दुकान को वहाँ से हटाना, हटाने की ज़रूरत पड़ती तो सरकार आपके मकान को या दुकान को वो हटा नहीं सकती, क्योंकि आपका ये मौलिक अधिकार है और इसके लिए आप न्यायपालिका के पास जा सकते हैं। अब इस मौलिक अधिकार से हटाकर विधिक अधिकार किया गया, तो आप देखिएगा विधिक अधिकार में क्या होता है। जैसे सरकार रोड बनाती है और उस समय उस रोड को बनाने में आपके मकान या आपकी ज़मीन के सरकार को आवश्यकता है तो सरकार उसे ले सकती है, बदले में वो आपको मुआवजा दे सकती है। तो विधिक अधिकार में यही फर्क है संवैधानिक अधिकार में और विधिक अधिकार में। अगर आपको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम है तो आप न्यायपालिका के पास सिविल जो कोर्ट होते हैं, जिला न्यायालय होते हैं, वहाँ पर आप जा सकते हैं। नागरिकों के अधिकारों की रक्षा। लिखित संविधान में नागरिकों के अधिकारों का लिखित रूप में स्पष्ट उल्लेख रहता है, साथ ही उनकी सुरक्षा की व्यवस्था रहती है। इसी कारण नागरिकों के अधिकारों का सरलता से किसी व्यक्ति या राज्य के द्वारा हनन नहीं किया जा सकता। अतः लिखित संविधान में नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा होती है। जिन राज्यों में मौलिक अधिकार लिखित रूप में नहीं होते, वहाँ के नागरिकों का जीवन उत्तम किस्म का नहीं हो सकता। वहाँ पर शोषण होने की संभावनाएँ बनी रहती है। यहाँ पर हम देखेंगे, रूस को देखें, रूस और यूक्रेन के युद्ध में रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने कहा कि रूस के प्रत्येक नागरिक सेना में जाने के लिए रेडी रहें। क्या एक पत्रकार, एक शिक्षक सेना में जाकर वो काम कर सकता है सैनिक का? नहीं कर सकता। इसीलिए रूस के नागरिक जो हैं वो रूस छोड़कर भाग रहे हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर मौलिक अधिकार का स्पष्ट उल्लेख नहीं किया गया है।
भारत में अनुच्छेद 32 राज्य से संरक्षण प्रदान करता है व्यक्ति को। जैसे एक प्रसिद्ध केस मिनर्वा मिल्स उन्नीस सौ नवासी, यहाँ पर कहा गया कि क्या संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संसद जो है मौलिक अधिकारों में परिवर्तन नहीं कर सकती, मूल ढांचे में परिवर्तन, मूल ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। अब ये मूल ढांचा क्या है? जैसे प्राण की और देह की स्वतंत्रता, निजता का अधिकार, ये सब मूल ढांचे के अंतर्गत आता है। अल्पसंख्यकों में विश्वास, लिखित संविधान अल्पसंख्यकों को उनके अधिकारों और हितों की रक्षा का आश्वासन देते हैं। संविधान के प्रति उनके विश्वास को बढ़ाता है। हमारे देश के संविधान में अनुच्छेद 25 से 28 में जो अल्पसंख्यक हैं उन्हें धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है, उनके हितों का संरक्षण किया गया है। लेकिन हम अन्य देशों को देखें और अन्य देशों के अल्पसंख्यकों को देखें, खासतौर पे हम हिंदू धर्म के मानने वालों को देखें, तो हम अमेरिका में देखें या दुबई में देखें, कितने मंदिरों की संख्या है? बहुत कम, ना के बराबर ही हमें मंदिर देखने को मिलेंगे। लेकिन आप भारत में आइए तो भारत में देखेंगे कि हर जगह पे आपको मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि भारत का संविधान अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करती है। अगर हम जर्मनी की बात करें, वहाँ पर यहूदी धर्म के जो लोग थे वो अल्पसंख्यक थे और वहाँ पर यहूदियों का नरसंहार किया गया था और इसी नरसंहार की वजह से आज यहूदियों का एक देश बना जिसको हम इजराइल कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि अल्पसंख्यक जो है वो बहुमत का उनके ऊपर अत्याचार हो सकता है, इसलिए संविधान में अल्पसंख्यकों की आ, का स्पष्ट उल्लेख करना चाहिए, उनके हितों का और अधिकारों का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। पांचवा, संघीय राज्यों के लिए उपयुक्त। लिखित संविधान संघीय राज्यों के लिए उपयुक्त है क्योंकि संघीय शासन में शक्तियों और कार्यों व अधिकारों का विभाजन केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच होता है। इन दोनों सरकारों के बीच अनावश्यक संघर्ष व तनाव को रोकने के लिए लिखित संविधान का होना आवश्यक है। लिखित संविधान में इन सब बातों का, जैसे संघ में शामिल राज्यों का संघ में क्या स्थान है, संघ के साथ उनके संबंध, केंद्र और राज्यों के कार्यों एवं अधिकारों का स्पष्ट विभाजन, केंद्र व राज्यों की शासन विधि, राज्यों के अपने संबंध, सरकारों के एक स्वरूप आदि का वर्णन लिखित रूप में अच्छी तरह होता है। अतएव दोनों केंद्र और राज्य में से कोई भी किसी के अधिकारों का अतिक्रमण नहीं कर सकते हैं। इस प्रकार लिखित संविधान संघीय राज्यों के लिए उपयुक्त होते हैं। जैसे जहां पर संघात्मक शासन प्रणाली होती है, संघात्मक शासन प्रणाली में शक्ति का विभाजन होता है। केंद्र और राज्य सरकार के बीच शक्तियों का विभाजन होता है। इस विभाजन को हम देख सकते हैं केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के रूप में। केंद्र सूची पर जो विषय हैं उस पर कार्य केंद्र सरकार करेगी। राज्य सूची के जो विषय हैं उस पर राज्य सरकारें कार्य करेंगे और समवर्ती सूची जो है उसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों उस पर कार्य कर सकती है। जैसे कि शिक्षा जो है समवर्ती सूची में आता है तो दोनों केंद्र और राज्य सरकार दोनों इस पर कार्य कर सकती है। तो यहाँ पर किसी कार्य को लेकर, किसी शक्ति को लेकर कोई टकराव ना हो, कोई संघर्ष ना हो, इसलिए लिखित यहाँ पर संविधान का होना आवश्यक है। शासन के अनावश्यक हस्तक्षेप एवं अत्याचार से रक्षा। चूँकि संविधान लिखित रूप में होता है, इस कारण शासक दल अपनी इच्छा अनुसार या मनमाने तरीके से इसमें परिवर्तन नहीं कर पाते हैं। इसमें जनता तथा शासन दोनों के अधिकार और कर्तव्य लेखबद्ध होते हैं। अतः शासन या सरकार के सभी अंग अपनी शक्तियों या कार्यों का प्रयोग संविधान की सीमा में रहकर ही करते हैं। अतः लिखित संविधान में शासकों के अनावश्यक हस्तक्षेप व अत्याचार की संभावनाएं बहुत ही कम होती हैं। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल, अनुच्छेद 25, जिसमें कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म का पालन वो कर सकता है, जिस धर्म को मानना चाहे उस धर्म को वो मान सकता है, इसके लिए कोई आपको बाध्य नहीं कर सकता है। इसी प्रकार से अनुच्छेद 27 जो है, धार्मिक क्रियाकलापों के लिए जो धन होता है उस पर सरकार टैक्स नहीं लेती है। ये आपकी अधिकार हो गए। जबरदस्ती आपको कोई दूसरे धर्म में कन्वर्ट आपको नहीं कर सकता। आप स्वेच्छा से जिस धर्म को मानना चाहें उस धर्म को आप मान सकते हैं।
जैसे भारत में अनुच्छेद 301 आपको व्यापार की स्वतंत्रता देता है। आप जिस भी प्रकार का व्यापार करना चाहते हो आप व्यापार कर सकते हो, लेकिन वो इनलीगल नहीं होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए, मानव के लिए खतर, खतरा ना हो ऐसा कोई व्यापार आप नहीं करेंगे। जैसे आप गांजा का उत्पादन नहीं कर सकते, उसका व्यापार नहीं कर सकते, क्योंकि वो गलत है, इनलीगल है। उसी प्रकार से नागरिकों को अभिव्यक्ति की आज़ादी मिली है अनुच्छेद 19 के तहत। यहाँ पर आप देखिए कि यदि आपको सरकार की नीतियाँ पसंद नहीं है, आपको लगता है कि जनता के हित में नहीं है, देश के हित में नहीं है, तो आप सरकार की नीतियों के विरोध में भी अभिव्यक्ति कर सकते हैं। ये आपके अधिकार हैं और ये लिखे होने की वजह से ये फ्रीडम आपको मिलता है। अगर लिखा ना गया हो तो यहाँ पर आप नागरिकों को दिक्कत का सामना हो करना पड़ सकता है। राजनीतिक आवेश से सुरक्षा, लिखित संविधान होने से यह संभावनाएं कम रहती है कि दल परिस्थितिवत अर्थात सामयिक आवेश में आकर संविधान में अनावश्यक संशोधन नहीं कर पाते एवं इसमें आवश्यक अनावश्यक उथल-पुथल नहीं होती। जैसे राजनीतिक दल, लिखित संविधान की विशेषता ये है कि वो साधारणतः कठोर होती है और कठोर संविधान में परिवर्तन करना आसान नहीं होता। जैसे कि भारत, भारत में यदि आपको संविधान में परिवर्तन करना हो तो सबसे पहले आपको साधारण बहुमत लाना पड़ेगा। जैसे पाँच में से आपको दो सौ बहत्तर सांसद और उसके वोट लाने पड़ेंगे। उसके बाद यदि मौलिक अधिकारों में अगर परिवर्तन करना है तो विशेष बहुमत, मतलब साधारण तो लाना ही लाना है, दो सौ बहत्तर तो लाने ही लाने हैं, पर विशेष बहुमत में हमको साधारण बहुमत से भी अधिक वोट लाने होंगे सांसदों के, 325 होने चाहिए कम से कम। बात यह है यहाँ पर कि संसद का जब सत्र चलता है तो सारे के सारे सांसद वहाँ उपस्थित नहीं होते, तो साधारणतया जो राजनीतिक दल हैं वो इतनी आसानी से संविधान में परिवर्तन नहीं कर पाती हैं। पवित्र लेख, स्पष्ट, सुनिश्चित, स्थिर अधिकारों की गारंटी आदि गुणों के कारण लिखित और लेख लिखित और संविधान लेख माना जाता है और जनता द्वारा प्रसन्नतापूर्वक इसका पालन किया जाता है। जनता के लिए एक जनता की शांति, सुव्यवस्था, उसके अधिकार, शांतिपूर्ण जीवन के लिए ही संविधान लिखा गया है, तो इसलिए ये एक क्या है, पवित्र लेख है।
जब संविधान में आवश्यकता अनुसार समय और परिस्थिति के अनुसार अगर परिवर्तन नहीं हो सकेगा तो इससे देश की प्रगति रुक जाएगी, इससे देश की प्रगति रुक जाएगी। ऐसी कठिनाई उस समय विशेष रूप से सामने आती है जब संविधान लिखित होने के साथ-साथ कठोर भी होता है। जैसे भारत का जो संविधान है वो लिखित भी है, लचीला और कठोर भी है। तो हम कठोरता की तरफ आते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि आरंभ में भारत के संविधान में नागरिकों को मौलिक अधिकार दिए गए, जिसमें संपत्ति का भी अधिकार था। चूंकि मौलिक अधिकार है तो राज्य छीन नहीं सकती। अभी भारत की जो आर्थिक कंडीशन है वो बहुत खराब है। अंग्रेजों के द्वारा शोषण किया गया, आर्थिक शोषण किया गया, हमारी आर्थिक स्थिति थी वो जर्जर थी। ऐसे में हमें सड़क निर्माण करना है, उद्योग स्थापित करने हैं, कई सारे प्रगति के कार्य करने हैं। तो ऐसे में अगर संपत्ति का जो मौलिक अधिकार मिला है, अगर उसमें संशोधन नहीं किया जाता तो भारत की प्रगति के मार्ग पर बाधा होती। इसलिए संपत्ति के अधिकार को संशोधित करके विधिक अधिकार बनाया गया। जैसे कि भारत, भारत जब आज़ाद हुआ तो भारत की आर्थिक कंडीशन थी वो अच्छी नहीं थी, अर्थव्यवस्था काफ़ी जर्जर थी। भारत को कई प्रकार के कार्य करने थे, विकास कार्य, जैसे सड़क का निर्माण करना है, बड़े उद्योग स्थापित करना है, कई सारे काम करने थे, पर भारत के पास धन नहीं था। ऊपर से संपत्ति का जो अधिकार है वो मौलिक अधिकार था, जिसे आसानी से परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। तो एक प्रकार से प्रगति के मार्ग पर यह क्या था, बाधक था। लेकिन चीन में संपत्ति का अधिकार नहीं होने के कारण वहाँ चीन की आर्थिक जो प्रगति है वो होती गई, पर भारत की नहीं हो पा रही थी, क्योंकि वो मौलिक अधिकार में शामिल था। दूसरा है क्रांति का भय। लिखित संविधान में कई बार जनता की इच्छा के अनुसार बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन नहीं हो पाता, जिससे जनता में असंतोष व्याप्त हो जाता है। अतः इसमें परिवर्तन के लिए जनता क्रांति और विद्रोह का सहारा लेती है। मैकाले ने लिखा है कि क्रांतियों का एक बड़ा कारण यह है कि राष्ट्र आगे बढ़ जाते हैं और संविधान स्थिर रहता है। इसका हम एक उदाहरण देखते हैं अमेरिका में।
अमेरिका में श्वेत और अश्वेत में रंग भेद होता था। अमेरिका के संविधान में रंग भेद को लेकर ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं किया गया और अमेरिका का संविधान लिखित भी है और कठोर भी है। तो वहाँ के अश्वेत लोगों को क्रांति करनी पड़ी ताकि संविधान में संशोधन किया जा सके। क्यों? क्योंकि कठोर संविधान था, परिवर्तन करना आसान नहीं था, इसलिए वहाँ के अश्वेत लोग जो थे रंग भेद की नीति का उन्होंने विरोध किया, क्रांति की और वहाँ पर संविधान में संशोधन करना पड़ा सरकार को। तो यही है कि लिखित संविधान कठोर होता है, आसानी से परिवर्तन नहीं किया जा सकता और इसमें परिवर्तन करने के लिए कई बार जनता को क्रांति करने की आवश्यकता पड़ जाती है। लिखित संविधान कठोर होते हैं, कठोर होते हैं, आसानी से परिवर्तन नहीं किया जा सकता। जैसे कि भारत, भारत में यदि आपको मौलिक अधिकारों से संबंधित या नीति निर्देशक तत्व हैं, उसमें यदि आपको परिवर्तन करना है तो उसके लिए आपको विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। साधारण बहुमत है, उससे ज़्यादा आपको वोटों की, सांसदों की ज़रूरत पड़ती है, जो कि आसान नहीं होता। इतने सारे जो सांसद हैं, सारे के सारे सांसद जो हैं पाँच सौ तिरालीस एक साथ वो वहाँ पर संसद में नहीं बैठे होते हैं। और कठोर है, जैसे कि जीएसटी को लेकर यहाँ पर हम देखेंगे कि विशेष बहुमत के साथ-साथ आधे राज्यों की स्वीकृति की भी आवश्यकता होती है। और जीएसटी जब लाया गया तब इसी कठोर प्रक्रिया का पालन किया गया। लिखित संविधान प्रायः कठोर होते हैं, राष्ट्र के विकास के साथ-साथ वे विकसित नहीं हो पाते हैं। ऐसा संविधान भविष्य के विकास को सोचे बिना ही निश्चित कर दिए जाते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि जो कानून या सिद्धांत तत्कालिक परिस्थिति में ठीक है वह 50 वर्ष बाद भी उपयुक्त रहे। जब संविधान का निर्माण किया गया था उस समय की परिस्थिति अलग थी। समय और परिस्थितियां बदलती हैं, उसके अनुसार कानून को भी बदलना चाहिए, पर कठोर संविधान होने की वजह से आसानी से उसमें परिवर्तन नहीं किया जा सकता। कठोर संविधान, हम अमेरिका के संविधान को देखें तो इतने सालों, 216 सालों के वर्षों के आसपास भी वहाँ इतना ज़्यादा संशोधन नहीं हुआ है। तकरीबन 27 ही संशोधन वहाँ पर हुए हैं। और भारत जो 1947 को आज़ाद हुआ और 1950 को जिनका संविधान लागू हुआ, वहाँ 100 से भी ज़्यादा संविधान में संशोधन हो चुके हैं। भारत का संविधान लचीला और कठोर भी है। तो हम कठोरता की तरफ अगर हम देखें तो भारत को यदि मौलिक अधिकारों में परिवर्तन करना है, नीति निर्देशक तत्व में यदि परिवर्तन करना है तो भारत में विशेष बहुमत जो प्रक्रिया है उसको अपनाना पड़ता है। या राज्यपाल की शक्ति है, राष्ट्रपति की शक्ति को बढ़ाना है या घटाना है, या सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय जैसे संस्था की शक्तियों में अगर बढ़ाना है शक्ति को या घटाना है तो विशेष बहुमत के साथ साथ आधे राज्यों की स्वीकृति का होना आवश्यक है। आधे राज्यों की स्वीकृति प्राप्त करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि केंद्र और राज्यों में अलग-अलग पार्टी की सरकारें होती हैं, अलग विधानमंडल है, तो वहाँ इतना आसान नहीं होता संविधान में परिवर्तन करना। जो लिखित संविधान कठोर होने की वजह से हम समय और परिस्थिति के अनुसार कानून में परिवर्तन नहीं कर सकते। संकट काल के लिए अनुपयुक्त। लिखित संविधान संकट काल के लिए अनुपयुक्त है क्योंकि शीघ्र लेने, लेने, लेने की आवश्यकता होती है, परंतु लिखित संविधान में शीघ्र निर्णय लेने की संभावनाएँ नहीं रहती। लिखा हुआ है इसलिए निर्णय शीघ्र नहीं लिया जा सकता। अगर लिखा हुआ ना हो तो निर्णय शीघ्र लिया जा सकता है। लेकिन हम भारत के संविधान की बात करें तो भारत में तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360 जो संकट काल के लिए है, एक उचित निर्णय भारत ले सकता है। अलिखित है इसलिए समय परिस्थिति के अनुसार, संकट के अनुसार हम निर्णय ले सकते हैं, पर जो लिखित होता है, जैसा लिखा है वैसा ही हमको निर्णय लेना पड़ेगा। भारत को देखें तो भारत में इसके लिए उपयुक्त व्यवस्था है, जैसे अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360। तो भारत हर संकट के समय, भारत में जब भी संकट की घड़ी आई है तो भारत ने उसको बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल किया है, क्योंकि हमारे पास ये उपबंध हैं। अधिकारों की रक्षा हेतु आवश्यक नहीं। नागरिकों के अधिकारों की रक्षा हेतु लिखित संविधान आवश्यक नहीं है। वास्तव में नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा लिखित संविधान की अपेक्षा स्वतंत्र न्यायालय, सशक्त विरोधी दल पर अधिक निर्भर करती है। ब्रिटेन का उदाहरण इस बात का प्रमाण देता है कि वहाँ अलिखित संविधान होते हुए भी नागरिकों के अधिकार पूर्ण रूप से सुरक्षित हैं।
हमारे संविधान में हमें अधिकार लिखित रूप से मिले, ब्रिटेन में लिखा हुआ नहीं है, फिर भी वहाँ के नागरिकों को वो सारे अधिकार मिलते हैं लगभग जितने हमें मिले हुए हैं। तो वहाँ एक सशक्त राजनीतिक दल है, प्रेस और न्यायपालिका के माध्यम से भी मौलिक अधिकारों की या जो अधिकार राज्य देता है उसकी सुरक्षा की जा सकती है। न्यायपालिका को अनुचित महत्व मिल जाता है। लिखित संविधान वाले देशों में न्यायपालिका ही संविधान की व्याख्या करती है, अतः संविधान वही हो जाता है जो न्यायाधीश कहते हैं। अमेरिका में संविधान न्यायपालिका की इच्छा के अनुसार कार्य कर रहा है। अमेरिका के एक मुख्य न्यायाधीश होज ने कहा था, अमेरिकन जनता एक संविधान के अंतर्गत अवश्य रहती है, परंतु संविधान वही है जो न्यायाधीश कहते हैं। अमेरिका का जो संविधान है केवल सात अनुच्छेदों वाला संविधान है। अब इस सात अनुच्छेद के आधार पर डेढ़ से दो सौ साल से वो शासन कर रहे हैं, सिर्फ सात अनुच्छेद हैं। तो अमेरिका में कई सारे विवाद, कई सारे अस्पष्टता हैं जिसे न्यायपालिका ही सॉल्व करती है। भारत का संविधान बहुत ही विस्तृत है, तो भारत की जो न्यायपालिका है बस उन्हीं मुद्दों पर जिसमें विवाद होते हैं उन्हीं का वो सल्यूशन करती है, उसी का वो निर्णय देती है, चूँकि विस्तृत लिखा है। न्यायपालिका, अगर भारत की न्यायपालिका या अमेरिका की जो न्यायपालिका है उन्हें एक शक्ति मिली हुई है, उसे हम कहते हैं न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति। इस शक्ति के आधार पर न्यायपालिका संसद के बनाए हुए कानून को अवैध घोषित कर सकती है यदि वो संविधान के अनुसार नहीं है, या कार्यपालिका के कार्यों को अवैध घोषित कर सकती है यदि वो संविधान के अनुसार ना हो। न्यायपालिका जो है शब्द बाय शब्द संविधान की लिखी हुई बातों को फॉलो करती है। न्यायपालिका भावनाओं पर नहीं चलती, न्यायपालिका तथ्यों पर चलती है। जैसे भारत में जम्मू और कश्मीर में 370 हटाया गया। 370 क्यों हटाया गया? ताकि जम्मू और कश्मीर का विकास कर सके, उन्नति कर सके, वहाँ आतंकवादी गतिविधियां हैं उन्हें समाप्त कर सके, तो ये भारत के लिए अच्छा है। 370 हटाने के विरुद्ध कई सारे पीआईएल दाखिल किए गए।
न्यायपालिका उसे अवैध घोषित कर पाती यदि सरकार इसको अनुचित रूप से करता, संविधान के अनुसार नहीं करता, तो न्यायपालिका वही करती है जो संविधान में लिखा होता है और तथ्य के आधार पर करती है। इसका मतलब ये नहीं है कि न्यायपालिका जो है उन्नति के मार्ग पर बाधा डालती है, ऐसा नहीं है। न्यायपालिका संविधान की लिखी हुई बातों को ही फॉलो करती है। जैसे कि इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, तब इंदिरा गांधी जी ने गलत तरीके से नसबंदी कराया, जो कि गलत था। अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं होती तो हमारे देश की भी कंडीशन जो है चीन की तरह होती, जैसे चीन में एक ही बच्चे होते हैं, उसी प्रकार से भारत में भी होता। तो न्यायपालिका की जो न्यायिक पुनर्विलोकन की जो शक्ति है वो देश के हित में ही है और जनता के हित में है। बस अंतर इतना है कि न्यायपालिका जो है भावनाओं पर नहीं, तथ्यों पर चलती है और संविधान में जो बातें लिखी गई हैं उसके अनुसार ही वो निर्णय प्रदान करती है। अगला विवाद का विषय, संविधान की धाराओं या उपबंधों की व्याख्या कानून के ज्ञाता अलग-अलग करते हैं। परिणाम यह होता है कि वह अनावश्यक विवाद का विषय बन जाता है, इसलिए भारतीय संविधान को वकीलों का स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ पे हम देखेंगे, भारत में देखें तो कई सारे केसेस आए हैं जिसमें न्यायपालिका ने अलग-अलग निर्णय दिया है। जैसे कि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ, यहाँ पर इस केस में यह था कि क्या संसद मौलिक अधिकारों में परिवर्तन कर सकती है, तो न्यायपालिका ने निर्णय लिया और कहा कि न्यायपालिका की संसद जो है वो मौलिक अधिकारों में परिवर्तन नहीं कर सकती है। फिर एक महत्वपूर्ण केस आया, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973। यहाँ फिर से वही बात हुई, क्या संसद मौलिक अधिकारों में परिवर्तन कर सकती है? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि परिवर्तन कर सकती है, किंतु मूलभूत ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। फिर एक और महत्वपूर्ण केस मिनर्वा मिल्स 1980, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संसद जो है मौलिक अधिकारों में परिवर्तन कर सकती है, मूल ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। और इस बार न्यायपालिका ने मूलभूत ढांचा को उन्होंने एक्सप्लेन किया कि कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो मूल ढांचे के अंतर्गत आते हैं, जैसे प्राण और देह की स्वतंत्रता, निजता का अधिकार, ये सब मूल मूलभूत ढांचे के अंतर्गत आता है।